ओम नमः शिवाय, हर हर महादेव, ओम काली, आदेश गुरु गोरखनाथ। तो प्रेमी भगत जनों, आज हम आपके लिए शिव चालीसा के महत्व के बारे में बताने वाले हैं। जो कुछ शब्द हैं, जो कुछ हम आपको बताने वाले हैं, वह उस बाबा भोलेनाथ के प्रति हमारी जो है, हमारा प्रणाम कहिए उसे, हमारी सेवा कहिए, हमारा भाव कहिए, आप कुछ भी समझिए। तो आज शिव चालीसा के बारे में मैं आपको बताने वाला हूँ। भगवान भोलेनाथ के वैसे तो अनेकों भगत हैं इस दुनिया में, काफ़ी सारे भगत हैं जो बाबा भोलेनाथ को अपने तन मन धन यहाँ तक कि जीवन तक उन पर कुर्बान कर चुके हैं। तो ऐसे भक्तों की गिनती इस दुनिया में बहुत है। आप भी बाबा भोलेनाथ की भक्ति करते हैं, उनके जो है पूजा करते हैं, अर्चना करते हैं, उनकी आराधना करते हैं, लेकिन हम आपको जो रास्ता दिखाते हैं, जो सुजेशन बताते हैं, वह आपके लिए बहुत ही आसान एक उपाय लेकर मैं आया हूँ, जिसको करने से आपके जीवन से जो है नेगेटिव चीज़ें हट जाएंगी और आपका जीवन सकारात्मकता की तरफ जाएगा। यह हमारे खुद के द्वारा किए हुए प्रयोग हैं जिनमें हमने सफलता अर्जित की है और इन प्रयोगों को सिद्ध किया है। तो जो व्यक्ति स्वयं सिद्ध कर लेता है, जिसका अनुभव स्वयं हो जाता है, वह चीज़ आगे उसको बतानी चाहिए। तो शिव चालीसा का जो पाठ है वह मैं आप सभी भक्तजनों के लिए लेकर आया हूँ। आप सभी उसका जो है अनुष्ठान, उसकी साधना कर सकते हैं। और हमने जिन पर प्रयोग किए हैं, ज़्यादातर मेरे पास जो भगत आते हैं तो शिव चालीसा के प्रयोग मैं उनको देता हूँ, लेकिन जिसमें सबसे अधिक सफलता मिली है दो कार्यों में, वह मैं आपको बता देना चाहता हूँ। प्रथम जो है वह निसंतान दंपतियों के लिए यह साधना बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। जिनके संतान नहीं है, संतान होती नहीं है, शादी को आठ दस साल, पंद्रह साल हो चुके हैं, बारह साल हो चुके हैं, लेकिन अभी तक संतान का सुख प्राप्त नहीं हुआ है, किसी भी कारण, चाहे कोई भी कारण रहा हो, बात इससे नहीं है, फर्क नहीं पड़ता है। और जिनको संतान पेट तो पड़ जाती है लेकिन गर्भ के भीतर ही खत्म हो जाती है, या फिर संतान पैदा तो होती है लेकिन आठ दिन बाद, दस दिन बाद, महीने बाद वह भगवान को प्यारी हो जाती है अथवा उसकी मृत्यु को प्राप्त हो जाता है। तो ऐसे भगत जनों के लिए यह शिव चालीसा का जो अनुष्ठान है यह अचूक उपाय है। इसके अलावा जो आर्थिक रूप से जो परेशान हैं, जिनको कमाते खूब हैं लेकिन उनका पैसा टिकता नहीं है, खर्च हो जाता है, घर में पैसा नहीं टिकता है, ऐसे व्यक्तियों के लिए भी शिव चालीसा का प्रयोग जो है एक अचूक उपाय है, एक रामबाण औषधि के रूप में इसे आप कह सकते हैं। तो निसंतान दंपति और जो आर्थिक रूप से परेशान हैं, जो गरीबी में, दरिद्रता में जी रहे हैं, जो काम भी करते हैं, मेहनत भी करते हैं, लेकिन गधे की तरह पूरा दिन काम करने के बाद भी जिनको कुछ जोड़ नहीं पाते हैं, सब कुछ उनका हॉस्पिटल में जाता है या फिर कहीं पर भी बुरे जगह पर उनका पैसा खर्च होता है, तो उनको शिव चालीसा का अनुष्ठान करना चाहिए। भगवान शिव चाल, की चालीसा का अनुष्ठान आपको कैसे करना चाहिए, अब इस विषय में हम आपको बता देते हैं। तो आपके यदि शिव इष्ट हैं, आपके आराध्य देव हैं, तो आपके तो मन में वह पहले ही बसे हुए हैं। ज़रूरत सिर्फ उनको जागृत करने की है। उनका कोई स्तोत्र है, कोई चालीसा है, कोई मंत्र है, उसको आपको जो है जागृत करने की आवश्यकता है। तो आज की कड़ी में हम शिव चालीसा को जागृत करने के लिए ही आपके सामने आए हैं। आपको करना क्या है, आपको किसी भी सोमवार से इसको शुरू कर देना है। सोमवार के दिन प्रातः काल में आप उठेंगे, अपने नित्य क्रम आदि से निवृत्त हो जाने के बाद आपको क्या करना है, आपको एक चौकी ले लेनी है, लकड़ी की बाजार ले लेना है, आपके जो क्षेत्र में बोला जाता है, जो भी कहा जाता है वह ले लेना है। उसके ऊपर भगवान शिव की जो है मुस्कुराते हुए शिव की आपको जो है प्रतिमा उसके ऊपर लगानी है, तस्वीर लगानी है, मूर्ति लगानी है। मुस्कुराते हुए शिव की उनके सामने तस्वीर लगानी है। और ख़ासकर वो है इस मुद्रा में सिद्ध आसन में बैठे हो, सुख आसन में बैठे हो तो और भी ज़्यादा वह बढ़िया है। यदि उस फोटो में माता पार्वती और बीच में गणेश बैठे हैं तो वह सर्वोत्तम है। तो ऐसी कोई मूर्ति आप स्थापित कर लीजिए, उसको गंगा जल से आप छींटा दीजिए, उसको स्नान कराइए, दीपक जलाइए घी का, अगरबत्ती धूप बत्ती आप जलाइए, सुगंधित आप उसके सामने जलाइए। एक कटोरी में आपको आग बना लेनी है, उपले से, कंडे से, जो भी आप कर सके, नहीं तो आप कपूर से भी जला सकते हैं। उस पर आग बना लेनी है आपको, और उस आग पर आपको सर्वप्रथम दो लौंग, एक इलायची, एक मिश्री और एक चावल का दाना, ये चार चीज़ें आप भगवान गणेश का नाम लेकर उसमें आप आहुति दे दीजिए। सर्वप्रथम उस अग्नि पर आपको आहुति देनी है, क्योंकि भगवान गणेश जो है शिव के पुत्र हैं वो, और इस सृष्टि में जो भी मांगलिक कार्य होता है उसमें भगवान गणेश की जो है उनकी आज्ञा, उनका आशीर्वाद अनिवार्य होता है। यदि आप भगवान गणेश को प्रसन्न करके उनको भोग देकर आप अपनी साधना करेंगे तो अवश्य में आपको जो है सिद्धि की प्राप्ति होगी। आपकी जो है चालीसा जो है, आपका मंत्र जो है वह जागृत हो जाता है, और उससे आप अपना तो भला करते ही हैं, इसके अलावा अन्य पीड़ित लोगों का भी आप भला कर सकते हैं। उसके विषय में मैं आपको वीडियो में आगे बताऊंगा कि आप क्या-क्या उस जो है सिद्ध है, जो जागृत आपका जाप है, उससे क्या कर सकते हैं।
भगवान गणेश को भोग देने के बाद यही फिर आपको दो लौंग, एक मिश्री, एक इलायची और एक चावल का दाना, इसको आपको गुरु के नाम से अपने आहुति दे देनी है। उसके बाद कुल देवी के नाम से, एक कुल देवता के नाम से, जो आपके घर के देवता हैं, घर की शक्तियां हैं, क्योंकि आप बाहर के देवताओं को पूजने चल पड़ते हो, लेकिन सर्वप्रथम आपको अपने घर के देवताओं को मनाना अनिवार्य होता है। जैसे कुल देवी आपकी माता होती हैं, वैसे कुल देवता आपके पिता होते हैं, पितृ आपके पिता के रूप में होते हैं। जब तक आपके माता पिता ही रुष्ट हैं, उनको ही आप याद नहीं करते हैं, उनको सम्मान नहीं देते हैं, तो आप बाहर के किसी व्यक्ति का सम्मान करेंगे तो आपको कोई लाभ नहीं होने वाला है। तो आप अपनी कुल देवी, कुल देवता और पितरों के नाम से एक एक आहुति आपको दे देनी है। इसके बाद आपको जो आपके ग्राम का देवता है, नगर का देवता है, नगर खेड़ा भी बोला जाता है, ग्राम खेड़ा बोला जाता है, खेड़ा दादा बोला जाता है, खेड़ा भैया बोला जाता है, दादा भैया बोला जाता है, भौमिया बोला जाता है, अक्षेत्रपाल बोला जाता है, उसको अनेक नामों से अलग अलग भाषाओं में हमारे देश में पुकारा जाता है, लेकिन वह मुख्यतः ग्राम ग्राम देवता होते हैं, नगर खेड़ा होते हैं, उनके नाम से आपको भोग दे देना है। उसके बाद माता जो शीतला है, शीतला माता से आप परिचित होंगे, जो कि एक बहुत ही बड़ी शक्ति है, जिसे बड़ी माता के रूप में जाना जाता है। आप कोई भी साधना कर रहे हैं, अनुष्ठान कर रहे हैं, कोई भी पूजा पाठ किसी भी देवता का कर रहे हैं, जब तक आप शीतला माता को भोग नहीं देते हैं, उनका आशीर्वाद नहीं लेते हैं, वह शक्ति आपके क्षेत्र में प्रवेश नहीं कर सकती, चाहे वह स्वयं भगवान क्यों ना हो। शीतला माता का महत्व आप इस भाषा में समझिए, जैसे आपके जिले का डीएम, जिले का डीसी होता है, डिस्ट्रिक्ट कमिश्नर होता है, यदि वह चाहे तो प्रधानमंत्री का भी प्रोग्राम आपके जिले में कैंसिल करवा सकता है, चाहे वह सुरक्षा कारणों का हवाला दे या कोई और हवाला दे। डीएम की अनुमति के बगैर आपके क्षेत्र में कोई भी बड़ा नेता आ नहीं सकता। उसी तरह माता शीतला की आज्ञा के बिना कोई भी शक्ति आपके क्षेत्र में आ नहीं सकती, चाहे वह आपके भला करने आई है, चाहे वह आपका बुरा करने आई है। तो माता शीतला के भोग देना, उनका नाम लेना, उनको नमस्कार करना अनिवार्य है। बड़ी माता के रूप में उन्हें जाना जाता है। वह एक लोटा जल से भी प्रसन्न हो जाती हैं। यदि आप नीम के पेड़ में एक लोटे जल में दो चम्मच दूध, दो मिश्री के दाने, मीठा, दो चावल डालकर, दो लौंग डालकर आप नीम के पेड़ में भी सींच देते हैं तो माता शीतला मान जाती है। देवताओं में सिर्फ एक भगवान भोलेनाथ हैं और एक माता शीतला हैं, जिनको सिर्फ एक लोटा जल से भी आप प्रसन्न रख सकते हैं। तो माता शीतला का भोग देने के बाद अब आप जिस इष्ट की पूजा करते हैं, चाहे वह भगवान शिव है, कृष्ण है, राम है, काली माता है, दुर्गा माता है, आप उनके नाम से एक आहुति देकर आप अपने आसन पर बैठ जाइए।
आसन कैसा होना चाहिए आपका? लाल रंग का आपका आसन होना चाहिए। मैं आपको थोड़ा सा दिखा देता हूँ। ये देखिए, जैसे मेरा आसन है, इस तरह से आपका लाल रंग का आसन होना चाहिए और लाल रंग के आसन पर बैठकर आपको अपनी साधना करनी है। इसके अलावा आपको क्या चाहिए होता है? आपको एक रुद्राक्ष की माला चाहिए होती है। रुद्राक्ष की माला पर ही आप भगवान शिव का, देवी काली का, इनका जाप रुद्राक्ष की माला पर कर सकते हैं, क्योंकि भगवान शिव को रुद्राक्ष बहुत प्रिय है। तो माला आपने ले ली। एक वस्त्र होना चाहिए बगैर सिला, जो आपके शरीर पर होना चाहिए। चाहे आप उसको सर पर बांध सकते हैं, ऐसे भी बैठ सकते हैं, ऐसे भी बैठ सकते हैं, वह वस्त्र आपके सर पर होना चाहिए, क्योंकि जब आप जाप करते हैं तो आपका शरीर ऊर्जा का निर्माण करता है और वह ऊर्जा सहस्त्रार द्वार से वायुमंडल में चली जाती है, जिससे आपको फल नहीं मिलता है। और फिर आप कहते हो कि हम निरंतर जप करते हैं, हमें कोई फल नहीं मिलता है, हमें पूजा पाठ का कोई लाभ नहीं होता है। तो ऐसी ऐसी छोटी छोटी चीज़ों से ही आप जो है, इनसे आपको फल नहीं मिलता है। तो आपका सर ढका हुआ होना चाहिए किसी कपड़े से, जिसमें आप जाप करें। नीचे आपका लाल रंग का आसन होना चाहिए। आसन पर बैठने से पहले आप तीन बार आसन को नमस्कार कीजिए। हे आसन देवता, मेरी इस जो साधना है इसको आप सफलता प्रदान करिए, आपको नमस्कार है। धरती माता को आप नमस्कार कीजिए, आसन को नमस्कार कीजिए, फिर माला को नमस्कार कीजिए। आप अपनी, हे माला माता, मैं भगवान शिव की चालीसा का जो है अनुष्ठान कर रहा हूँ, मुझे उसमें सिद्धि प्रदान करने में अपना आशीर्वाद दीजिए। उसी माला से आपको जाप करना है। इसके अलावा आपको क्या करना है, आपने भगवान शिव की मूर्ति लगा ली, दीपक जला दिया, धूप बत्ती उस कर ली, भोग दे दिया। एक जल का लोटा आपको अपने पास रख लेना है, क्योंकि हमारे जो जाप होता है उसका जल बहुत जल्दी उस चीज़ को पकड़ता है, जल में तरंगे उसकी फिट हो जाती हैं। इसीलिए प्राचीन समय में ऋषि मुनि जो साधु संत योगी होते थे, वो नदी के किनारे, तालाब के किनारे जाप करते थे, क्योंकि जल में जो खिंचाव होता है वह जाप की शक्ति का। आप एक लोटा जल अपने पास रख लीजिए, उसका क्या करना है वह मैं आपको आगे वीडियो में बताऊंगा। तो जल का लोटा रख लीजिए। उसके उपरांत आपको अपनी माला ले लेनी है। माला रुद्राक्ष की है और यह माला चौवन मनकों की होनी चाहिए। 108 मनकों की माला पर आप सिद्धि प्राप्त नहीं कर पाओगे, इसलिए बेटा चौवन मनकों की आप माला रखेंगे। जैसे ये मैंने मेरे पास है, इसमें चौवन मनके हैं। तो इस तरह से आपको माला ले लेनी है। उस माला को नमस्कार करने के उपरांत अब आपको अपने जाप के लिए किसी भी मुद्रा में, सुखासन में, सीधासन में, ज्ञान मुद्रा में, ऐस इस तरह से आपको कमर सीधी करके छाती आपको आगे निकालनी है। कमर पीछे से अंदर होनी चाहिए, कमर आपकी रीढ़ सीधी होनी चाहिए। और उसके उपरांत आपको अपनी आंखें बंद करके जाप शुरू करना है। जाप शुरू करने के लिए आपको क्या करना है, सर्वप्रथम आप भगवान गणेश को नमस्कार कीजिए, गुरुदेव को नमस्कार कीजिए। आपके गुरु ने कोई मंत्र दिया है आपको, आपको एक माला उस मंत्र की पहले जाप कर लेनी है। यदि आपने कोई गुरु नहीं बनाया है, गुरु मंत्र आपके पास नहीं, तो कोई बात नहीं, आप भगवान शिव को ही गुरु मान लीजिए, भगवान गणेश को गुरु मान लीजिए और गुरु मंत्र के रूप में उनके मंत्र को, जैसे गणपति को माना आपने गुरु बना लिया मान लीजिए, तो आप ओम गण गणपते नमः इस मंत्र की एक माला जाप कीजिए। या आपने हनुमान जी को गुरु अपना माना है तो ओम हम हनुमते नमः, हनुमान जी का कोई भी मंत्र आपको पता हो, गणेश जी का कोई भी, या फिर आपके किसी गुरुदेव ने आपको कोई गुरु मंत्र, गुरु का नाम दे रखा है, एक माला वह जप लेनी है आपको बैठकर। कमर सीधी रहेगी आपकी, श्वास आपकी ना तेजी से लेनी है न आपको धीमी लेनी है। नॉर्मल भाषा में आपकी श्वास चलनी चाहिए जो नॉर्मल होती है। उसके उपरांत अब बात करते हैं, आपको शिव चालीसा का अब पाठ शुरू कर देना है। तो एक दिन में आपको कितना पाठ करना है, आपको 21 पाठ करना है। यह साधना आप 5 दिन तक चला सकते हैं। आप कल से शुरू करके दिवाली की रात को इसको ख़त्म कर सकते हैं, या फिर आप 11 दिन की कर सकते हैं, उसमें आपके जो है पाठ की संख्या कम हो जाएगी। यदि कम दिन की करोगे तो पाठ की संख्या अधिक होगी, अधिक दिन बढ़ाओगे तो वह डिवाइड हो जाएगी। कुल मिलाकर आपको इक्यावन पाठों का जो है आपको इन पाँच दिनों के अंदर कर लेना है। इक्यावन पाठ आपको करना है। मान लीजिए आप कल से शुरू करते हैं, दिवाली तक पाँच दिन पढ़ते हैं, तो प्रतिदिन आपको ग्यारह बार शिव चालीसा का पाठ जो है कर लेना है इस विधि के द्वारा। उसके पश्चात आपको दूसरे तीसरे दिन ही संकेत मिलने शुरू हो जाते हैं। स्वप्न के माध्यम से आपको संकेत मिलते हैं, आपको भगवान शिव दिखाई देते हैं या उनके संबंधित कोई चीज़ दिखाई देती है, जैसे त्रिशूल, डमरू, शंख, रुद्राक्ष, इस तरह से नंदी, कोई बैल, कोई सांड, इस तरह के दृश्य आपको दिखाई देते हैं, या फिर आपको नाग भी दिखाई देते हैं। स्वप्न में यदि इनमें से कोई चीज़ आपको दिखाई दी दे जाए तो आप समझ लीजिएगा यह संकेत है भोले बाबा का कि आप सही दिशा में जो है अपना साधना को बढ़ा रहे हैं। तो स्वप्न के माध्यम से आपको ये चीज़ें दिखाई देंगी दूसरे या तीसरे दिन। कईयों को पहले दिन भी दिखाई दे जाती है, जिनका भगवान शिव में अधिक लगाव होता है, या फिर वो जाप अधिक करते हैं, पूजा पाठ अधिक करते हैं, सच्चे हृदय से भगवान बाबा भोलेनाथ की जो पूजा करते हैं, उनको तो पहले दिन से ही अनुभव होने शुरू हो जाते हैं। इसके बाद लक्षण मैं बता देता हूँ कि आपके किस दिशा में आपका चल रहा है। जाप करते समय आपको उबासियाँ आने लगती हैं, इस तरह से उबासियाँ यदि आने लगे, आपकी आंखों से पानी आने लगे जैसे कि आप रो रहे हैं, आपकी कमर पे, रीढ़ की हड्डी पर कुछ चलने जैसा अनुभव होने लगता है, जैसे चींटियां रेंग रही हैं या वाइब्रेशन आपको हो रही है। इसके अलावा आपके माथे पर खिंचाव सा महसूस होता है। आपको कई बार ऐसा लगता है कि ये जबड़ा जो है ये ऊपर की तरफ उठ रहा है और सर जो है वो नीचे की तरफ आ रहा है। इस तरह से दबाव पड़ता है, मीठा मीठा आपको मजा आता है, तो ये आपको संकेत मिलता है। यदि इनमें से आपको कोई भी संकेत मिलता है, आपके हाथों में वाइब्रेशन जैसा फील होता है, जैसे कोई चीज़ चल रही है, यदि इनमें से आपको लक्षण दिखाई दे तो आप समझ लीजिए कि आपकी ऊर्जा धीरे धीरे ऊपर की तरफ उठना शुरू हो गई है और आपका प्रयोग बिल्कुल सही दिशा में आपको चल रहा है। अब आपको करना क्या है, दिवाली की रात तक आपको इक्यावन बार इसका पाठ कर लेना है इन पाँच दिनों में। यदि आप इनका इक्यावन पाठ करते हैं तो उसका दस परसेंट के हिसाब से आपको हवन करना है। इक्यावन का दस परसेंट आप मान लीजिए पाँच पॉइंट एक हो गया, लेकिन आप छः छः बार इसका जो है आहुति डालिए। जैसे शिव चालीसा का पाठ किया, बाद में स्वाहा बोलकर आहुति डाल दी, दोबारा किया स्वाहा बोलकर आहुति डाल दी, तो इस तरह से आप कर लेते हैं। उसके बाद जो जल का लोटा आपने रखा है, जो पानी रखा है, उस जल के लोटे में से एक गिलास पानी का आप निकाल लीजिए, बाकी जल को अपने घर में आपको छिड़क देना है। अंदर से बाहर की तरफ आपको छिड़कते जाना है। जैसे ये लास्ट कमरा है, यहाँ छिड़किए, फिर इससे अगले, फिर इससे अगले, बैठक, फिर मेन दरवाजे, पूरे घर में छिड़काव करेंगे, लेकिन बाथरूम और लैटरिन को जो है आपको छोड़ देना है। उस जल से आप पूरे घर में छिड़काव कर देंगे। जो एक गिलास जल का है आप उसको खुद पी जाएंगे। खुद पी जाने से उस जल में जो ऊर्जा, जो शक्ति एकत्रित हो गई है, वह आपके अंदर, आपके शरीर में प्रवेश कर जाती है। जाप समाप्त होने के बाद आपको पाँच से दस मिनट तक माला को अपने गले में डाल के रखना है और अपने शरीर को ढीला छोड़ देना है। आसन से नीचे आपको शरीर ले जाना नहीं है। जब पूर्ण तरह आराम में आपका शरीर आ जाए तब उस माला को निकालिए, अपने मस्तक पर लगाइए। मस्तक पर कैसे लगाते हैं वह भी बता देता हूँ। ये सुमेरु होता है जो ऊपर लाल रंग का, इसको आप पकड़िए और यहाँ पर दोनों आंखों के मध्य में आपको इसको लगाना है और प्रार्थना करनी है कि जो भी ऊर्जा इस माला में एकत्रित हो गई है वह मेरे आज्ञा चक्र के माध्यम से मेरे शरीर में समाहित हो जाए। इस तरह से माला को नमस्कार करके आप किसी लाल वस्त्र पर इसको रख दीजिए।
यह हो गया। इसके बाद जो कुछ भी आपने हवन किया है, जो हवन किया है, उस सामग्री को आपको चलते पानी में बहा देना है। यदि यह साधना करने के बाद आपको बुखार आए, सर में दर्द हो या फिर आपको ठंड लगे, बुखार के संकेत जो होते हैं जुकाम के, कहने का मतलब है आप थोड़े से बीमार पड़ जाओ दो तीन दिन के लिए, तो आप जान लीजिएगा कि आपकी जो है हनुमान चालीसा की यह साधना सफल हो गई है, आपको सिद्धि मिल गई है। क्योंकि इसके, इस संकेत से आप ऐसा समझिए कि जैसे शिव की ऊर्जा आपके शरीर पर आई है और आपका शरीर एक मनुष्य का शरीर है, इसमें इतनी शक्ति नहीं है, सामर्थ्य नहीं है, इतना बल नहीं है, अभी आपने इतना तप जप यप कुछ नहीं किया है, तो वह ऊर्जा आपके ऊपर आती है तो आपका शरीर ऑटोमेटिक बीमार होना तय है। दो तीन दिन के बाद आपका शरीर धीरे धीरे फिर से स्वस्थ होने लगता है। तो इस अनुभव से आप जानिए कि आपकी यह सिद्ध हो गई है। अब सिद्ध हो जाने के बाद आप इसका प्रयोग कैसे करेंगे, यह चीज़ भी मैं आपको बता देना चाहता हूँ। वैसे कई गुरु दीक्षित शिष्यों को ही बताते हैं, लेकिन हमारे लिए तो आप सब हमारे पुत्र पुत्रियों के समान हैं, क्योंकि हमारा जो योग पंथ है, गुरु गोरखनाथ जी का जो नाथ पंथ है, बाबा महादेव का जो नाथ पंथ है, देवी काली के जो हमारे तंत्र हैं, उसमें हम आपको ऐसे ही बता रहे हैं बिना किसी लाग लपेट के। तो आप उसका प्रयोग कैसे कर सकते हैं? मान लीजिए किसी के सर में दर्द है, पेट में दर्द है, तो आप पानी लीजिए, सात बार शिव चालीसा का पाठ करके सात फूक उस पानी पर मारिए और उस व्यक्ति को दे दीजिएगा, उसको आराम मिल जाएगा। जिसको संतान नहीं होती उसके लिए विशेष लाभदायक है ये हनुमान चालीसा। जिसने इसको सिद्ध कर लिया है वह इस तरह से लोगों की मदद कर सकता है। निसंतान जो दंपत्ति हैं, यदि वह आपके पास आते हैं तो आप जौ के दो दाने लीजिए, ग्यारह बार आपको यह शिव चालीसा का पाठ करना है। उसके बाद आपको ग्यारह ही आहुति देनी है हवन में, एक चुटकी उस राख की, उस हवन की, दो आपने जो ज, वो जो रखे हैं हाथ में, उन दोनों चीज़ों को मिलाइए और उस महिला को दीजिए, उस बेटी को दीजिए, वह ऐसे गटक कर ऊपर से पानी पी जाएगी। और भगवान शिव की प्रतिदिन जोत जलाए सुबह शाम देसी घी से, और शिव चालीसा का एक पाठ वह स्त्री करे, तीन महीने भीतर ही उसकी गोद बाबा भोलेनाथ भर देते हैं। यह एक विश्वसनीय और प्रमाणिक उपाय है जो कि हमने स्वयं किया है और अनेक लोगों को इसका लाभ पहुंचाया है। इसके अलावा जो आर्थिक रूप से कमज़ोर हैं, जो किसी परेशानी में हैं, जिनका काम नहीं चल रहा, रोजगार नहीं चल रहा, नौकरी उनकी ठीक से नहीं चल रही या नहीं मिल रही, बेरोजगार बैठे हैं, घर पर ही बैठे हैं, कुछ कमाते नहीं हैं, खर्चे के लेने के देने पड़ गए हैं, जिनको खाने के लाले पड़ गए हैं, यदि ऐसा कोई व्यक्ति है, परेशान है, तो उसके क्या उपाय हैं? ऐसे व्यक्ति को आप इसका शिव चालीसा का जो है जल पढ़ कर दीजिए, गंगा जल को 21 बार शिव चालीसा पढ़ के उस गंगा जल पर आप फूंक मारिए और उसको दीजिए। वह व्यक्ति लगातार 41 दिन तक उसमें जल मिला मिला के अपने घर में पूरा छिड़काव करे। शिव भगवान की जोत जलाए बाबा भोलेनाथ की, देसी घी की जोत उनकी जलेगी। यदि घी अवेलेबल नहीं है तो आप तिल का तेल जला सकते हैं, सरसों का तेल भी जला सकते हैं, वह आपकी सामर्थ्य अनुसार है, क्योंकि वो लेने का भूखा नहीं है। वो बाबा भोलेनाथ आपसे लेने का भूखा नहीं, उसके दरबार में तो झोली करके लोग मांगने आते हैं। वो आपसे ये नहीं मांगता कि आप घी से मेरी सेवा करो, आप मेरे पे ये चढ़ाओ वो चढ़ाओ। आपका भाव सही होना चाहिए, क्योंकि वो तो अन्नदाता है, वह हर किसी के भंडारे भरता है, हर भूखे को अन्न वही देता है। वो उसे आपके प्रलोभन की, आपके इस खाने की भोग की आवश्यकता नहीं, सिर्फ आपका भाव अच्छा होना चाहिए। आप तेल का दीपक जलाइए और अग्नि पर आपको प्रतिदिन बाबा भोलेनाथ के नाम से, गणेश भगवान के नाम से, अपनी कुल देवी, कुल देवता और पितर, इन पांच देवताओं के नाम से आपको अग्नि पर ही आहुति देनी है, भोग देना है। सुबह भी शाम भी, दो लौंग, एक मिश्री, एक इलायची और चावल के दो दाने। सिर्फ इतना छोटा सा ये मैं भोग बता रहा हूँ, जो कि हम पर्सनली बाबा भोलेनाथ और देवी काली को देते हैं, जिसकी कृपा से हम आप लोगों को यह चीज़ें बता रहे हैं। तो यह छोटा सा आपको प्रयोग करना है। आर्थिक संकट उस व्यक्ति का धीरे धीरे समाप्त होने लगता है, धन के उसके रास्ते खुलने लग जाते हैं। ऐसा नहीं कि आसमान से धन टपकता है या कहीं से उसकी लॉटरी लग जाती है, बिल्कुल नहीं, उसके रास्ते खुल जाते हैं। उसको मान लीजिए आप उसको अच्छी नौकरी का ऑफर आता है, कहीं उसका व्यवसाय है तो दुकान उसकी ठीक चलने लग जाती है, ग्राहक अच्छे आने लग जाते हैं। वह मेहनत करता है तब उसको पैसे की कमाई आने लगती है। पैसे वैसे कमाते लोग बहुत हैं, लेकिन पैसा असली वो होता है जो टिकता नहीं है, उनके घर में नहीं टिकता है। वैसे कितना ही कमाए, हॉस्पिटल में जाता है, किसी साधु बाबाओं के पास जाता है, क्योंकि वो चक्कर में पड़े रहते हैं कि हमें ये परेशानी, हमें भूत की परेशानी, प्रेत की परेशानी, जिंद की परेशानी, डकनी लाकनी हाकनी साकनी बकनी बेताल, पता नहीं कितनी परेशानी। जबकि ऐसा नहीं है। अधिकतर लोग अंधविश्वास में जीते हैं। ज़्यादातर आप ऐसे कष्ट भोगते हैं जो कि आपके रोजगार से, पैसे से, संतान से, शादी से, इन चीज़ों से संबंधित है, यश से, अपयश से संबंधित है। इनमें ज़्यादातर प्रॉब्लम होती है आपके कुल देवी की और कुल देवता की और पितरों की। ये तीन शक्तियाँ होती हैं जो आपके घर की ऊर्जा होती है, आपके घर की शक्ति होती है, आपके घर के देवता होते हैं, जैसे कि आपके माता पिता। यदि आप अपने माता पिता को ठोकर मार देते हैं और बाहर के किसी व्यक्ति का सम्मान करते हैं, उसकी पूजा करते हैं, उसके धाम पर जाते हैं, प्रसाद चढ़ाते हैं, भोग लगाते हैं, कुछ भी करते हैं, तो वह आपको फल नहीं मिलेगा जब तक कि आप अपने माता पिता यानी कि अपने कुल देवी, कुल देवता, पितरों के चरणों में मस्तक अपना नहीं झुका लेते। वो लेने के भूखे नहीं, वो भी आपसे भाव चाहते हैं, सम्मान चाहते हैं, क्योंकि वो आपके माता पिता हैं।
तो इस तरह से ज़्यादातर समस्याएं होती हैं वो आपके घर की ही होती हैं, बाहर की शक्ति बहुत कम होती है। लेकिन कुछ लोग इन्हीं शक्तियों के नाम पर आपसे पैसे ऐंठते रहते हैं। तो आप इन तीन चारों को मनाइए, आपकी कुल देवी, आपके कुल देवता, पितर और आपके इष्ट। आपके इष्ट भगवान भोलेनाथ है तो सबसे अच्छी बात है, देवी काली है तो सबसे अच्छी बात है, क्योंकि ये तो थोड़े से एक जल के लोटे में भी प्रसन्न होने वाले देवता हैं। और आपने सुना ही होगा वो गाना, खुद तो राख लपेटे फिरता, औरों को देते धन धान्य। कहने का मतलब ये है, बाबा भोलेनाथ जो हैं स्वयं तो राख लपेटे फिरते हैं, लेकिन और सभी को धन धान्य बांटते हैं, अपना आशीर्वाद देते हैं, उनके भंडार भरते हैं, तो वो भोलेनाथ हैं। तो आज आपने शिव चालीसा के बारे में हमारे से जाना, हमें भी जो भी नॉलेज था, जो भी हमें अनुभव था, जो भी हमने सीखा है, देखा है, किया है, वह आपके समक्ष हमने रख दिया है। अब आपके ऊपर बाजी आपके पाले में है, आप कीजिए, शिव चालीसा को सिद्ध कीजिए। इससे अच्छी सात्विक कोई साधना नहीं, इससे अच्छा सात्विक कोई देव नहीं। वो भोले हैं, भोले हैं, भोले हैं, भोले हैं। वो तो इतने भोले हैं कि यदि उन्होंने आपकी तरफ मुस्कुरा भी दिया तो आपकी सात पीढ़ियों का भाग्य सुधर जाता है। तो आज के लिए इतना ही। शिवानंद आश्रम ट्रस्ट हरिद्वार की तरफ से मैं योगी आनंद आप सभी से अब विदा चाहता हूँ। हर हर महादेव, ओम काली, आदेश गुरु गोरखनाथ, सच्चे दरबार की जय, जय माता दी। हर हर महादेव, ओम नमः शिवाय, जय भोले बाबा।